तिरुपति की मेन सिटी से तिरुमला, जहाँ पर तिरुपति बालाजी का टेंपल है, डिस्टेंस है 45 मिनट्स। अभी हम लोग हैं तिरुपति बालाजी टेंपल तिरुपति से 36 किलोमीटर डिस्टेंस में है श्री कालाहस्ती टेंपल।
तिरुपति
श्री कालाहस्ती टेंपल में वायुलिंगम है। ये टेंपल डेडिकेटेड है लॉर्ड शिवा को। कहा जाता है इसी टेंपल में कन्नप्पा ने अपनी दो आँखों को शिव जी को ऑफर किया था, क्योंकि शिव जी की शिवलिंग से आंसू की जगह ब्लड निकल रहा था। तब कन्नप्पा ने अपनी दो आँखों को शिव जी को अर्पित किया था। तो यही स्पेशलिटी है कालाहस्ती टेंपल में। ज़रूर आना इस टेंपल में, क्योंकि ये टेंपल में राहु केतु का भी बहुत बड़ा पूजा होता है। आप देख ही पा रहे हो टेंपल के अंदर कैमरा अलाउ नहीं है, तो बाहर से मैं कर रही हूँ। बहुत बड़ा इधर ग्राउंड है जहाँ पर आप लोग कार भी पार्क कर सकते हो। बम भोले। श्री कालाहस्ती टेंपल से 50 किलोमीटर डिस्टेंस और तिरुपति के मेन सिटी से 12 किलोमीटर डिस्टेंस में है ये टेंपल। इस टेंपल को भी डेडिकेटेड है लॉर्ड विष्णु तिरुपति को। इस टेंपल का नाम है श्री निवासा मंगापुरम टेंपल। जो लोग तिरुपति दर्शन नहीं कर पा रहे हो वो लोग श्री मंगापुरम टेंपल में भी ज़रूर आ सकते हो। इधर भी हेयर डोनेट कर सकते हो आप लोग। ये टेंपल भी डेडिकेटेड है लॉर्ड विष्णु को। कानीपाकम गणेशा टेंपल, इसको स्वयंभू गणेशा टेंपल भी बोला जाता है। तिरुपति से 65 किलोमीटर डिस्टेंस में ये टेंपल है। ये टेंपल डेडिकेटेड है लॉर्ड गणेशा को। स्वयंभू गणेशा टेंपल भी बोला जाता है। बहुत ही सुंदर टेंपल है। इधर भी कल्याणा कट्टा होता है, आप लोग हेयर ऑफर कर सकते हो। सुबह का नज़ारा तो बहुत ही सुंदर है और शाम का नज़ारा कुछ इस तरह का है, बहुत ही अच्छा लगेगा। इधर एक बहुत बड़ा पॉन्ड है, उसके सामने ही टेंपल है। आफ्टर सिक्स फिफ्टीन पी एम इधर एक आरती होता है, तो हम लोग ने भी आरती का टिकट लिया था, 200 ईच पर्सन लगा था। बहुत ही सुंदर है। टेंपल का नाम है कानीपाकम गणेशा टेंपल। तिरुपति में जो चार फेमस टेंपल है उन टेंपल के बारे में आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया है। आप लोग भी तिरुपति आओगे तो ये चार टेंपल दर्शन करना। बाय।